तो स्वागत है आपका Economics के इस मैराथन क्लास में। इस वीडियो में पूरे Economics यानी कि अर्थशास्त्र का ब्रह्मास्त्र समझिएगा। ये पूरा का पूरा दीर्घोत्तरीय प्रश्न मस्ट वीवीआई पूरे किताब का निचोड़ इस वीडियो में बताया गया है, यानी कि प्रश्न कोई भी हो उत्तर यही होगा। इस बार आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पक्का रहेगा, हर हाल में इसको रट लीजिए। ये क्वेश्चन डायरेक्ट देखने को बाबू आपके एग्जाम में मिलेगा। तो बिना देर किए हम लोग वीडियो की तरफ चलते हैं।
मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बाबू काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर एक बार ये आप कभी अर्थशास्त्र नहीं पढ़े हैं, ये पूरे अर्थशास्त्र का निचोड़ है, याद रखिएगा पूरे अर्थशास्त्र का ये क्या है, निचोड़ है, यानी पूरे अर्थशास्त्र से दीर्घोत्तरीय प्रश्न बनाया गया है और यही प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन कुछ अजीब तरीका से बनाया गया है, यानी प्रश्न बहुत सारा है लेकिन उत्तर ऐसा सेट किया गया है बाबू आपके लिए, मतलब सेट इसलिए हम किए हैं ताकि आपको देखिए बहुत सारा आपको फिजिक्स पढ़ना है, केमिस्ट्री पढ़ना है, बायोलॉजी पढ़ना है, एसएसटी में चार सब्जेक्ट पढ़ना है, इतना याद कैसे रखिएगा, उसके लिए हम कुछ ट्रिक और तरीका लेकर के आए हैं ताकि आपको थोड़ा सा प्रेशर कम पड़े और अच्छा लिख भी पाएँ। एग्जाम में सबसे बेहतर करना है तो तरीका बदलना पड़ेगा लिखने का, नहीं तो सब कुछ याद नहीं हो सकता है आपको। तो यहाँ क्वेश्चन समझिएगा, यहाँ क्वेश्चन क्या है, देखिए गौर से देखिएगा तो एक एक क्वेश्चन को। क्वेश्चन है कि अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, अगर ये क्वेश्चन पूछे, इसके दो कारणों कौन कौन से हैं ये पूछे, अर्थव्यवस्था की संरचना से आप क्या समझते हैं या अर्थव्यवस्था की संरचना से क्या अभिप्राय है, तो एक ही तो आंसर लिखिएगा। अर्थव्यवस्था का मतलब होता है अर्थ माने पैसा, अव्यवस्था माने व्यवस्था, यानी किसी भी काम को करके अगर अपने पैसा के व्यवस्था करके अपनी ज़रूरत की चीज़ें आप खरीद लाते हैं उसी को तो हम लोग अर्थव्यवस्था कहते हैं। अर्थव्यवस्था की संरचना का मतलब विभिन्न उत्पादन क्षेत्रों में इनके विभाजन से है, अलग-अलग उत्पादन क्षेत्रों में इनका विभाजन किया गया है, क्योंकि अर्थव्यवस्था में विभिन्न प्रकार की आर्थिक क्रियाएं, अर्थव्यवस्था में लोग अलग-अलग प्रकार की आर्थिक क्रियाएं करते हैं, क्रियाओं को संपादित की जाती है, जैसे कि कोई कृषि करता है, कोई उद्योग, कोई व्यापार, बैंकिंग, बीमा, परिवहन, संचार, बिजली, इस सब के जरिए हम लोग क्या करते हैं, अर्थ की पैसा रुपया की व्यवस्था करते हैं। इनके कार्य रोजगार उपलब्ध करना, इनका कार्य क्या है, रोजगार उपलब्ध कराना है, लोग और आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए वस्तु एवं सेवाओं का उत्पादन करना। आखिरकार अर्थव्यवस्था, अर्थ की व्यवस्था लोग क्यों करते हैं, पैसा रुपया, ताकि अपने हर आवश्यकताओं की चीज़ों को से संतुष्ट हो सके और उसको पूरा कर सके। ठीक है, मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। यहाँ देखिए कितना अच्छा नोट्स के जरिए आपको बहुत ही शानदार तरीके से बताया गया है। आर्थिक विकास का मापन कुछ सूचकांकों के माध्यम से होता है। अब मान लीजिए कि आप पैसा कमा रहे हैं तो कैसे पता चलेगा कि आप कितना पैसा, कुछ मापने वाला होगा ना कि कितना पैसा कमाए। तो एक होता है राष्ट्रीय आय, एक होता है मानव विकास सूचकांक। राष्ट्रीय आय से देश की कमाई पता किया जाता है और मानव विकास सूचकांक से मानव कितना विकास कर रहा है ये देखा जाता है। तो समझिएगा, देश में होने वाली वृद्धि चार लाख तिरपन हजार यानी कि यहाँ पे लिखा है रुपये प्रति वर्ष या उससे अधिक हो तो उन्हें समृद्ध, समझिएगा समृद्ध मन माना जाता है, होगा समृद्ध माना जाता है। आर्थिक आय सैंतीस हजार रुपया उससे कम हो तो उसे निम्न या वर्ग यानी निम्न आय वर्ग माना जाता है। अगर इतना रुपया है एक साल में कमाई तो उसे समृद्ध बोला जाता है। जैसे अमेरिका वगैरह का लगभग इतना है, हर साल चार लाख तिरपन हजार रुपया प्रति व्यक्ति आय वहाँ रहता है साल में। और अपने यहाँ निम्न कितना को बोलते हैं तो सैंतीस हजार रुपया होना चाहिए। कितना हज़ार रुपया होना चाहिए प्रति वर्ष? सैंतीस हज़ार रुपया अगर लोग कमा रहे हैं तो समझिए कि वो मिडिल क्लास फैमिली में आते हैं। लेकिन पता है बिहार का क्या है, अट्ठाईस हज़ार से भी नीचे है। तो बिहार तो बहुत गरीबी में दलदल में धंसा हुआ है। यहाँ देखिए मानव विकास सूचकांक, इसके अंतर्गत लोग शैक्षणिक स्तर, स्वास्थ्य स्थिति और प्रति व्यक्ति आय के आधार की जाती है। अब देखिए कैसे पता चले कि मानव विकास कर रहा है, तो मानव विकास सूचकांक क्या है? अगर कोई व्यक्ति क्या है, शिक्षित है, अपने बेटा बेटी को अच्छा से पढ़ा ले रहा है, स्वस्थ है और प्रति व्यक्ति आय भी उसका अच्छा है, तो जब ये तीनों चीज़, अच्छा व्यक्ति को क्या चाहिए, एक इंसान को जीने के लिए क्या चाहिए, शिक्षा रहेगा तो भाई समाज में चल सकता है, स्वास्थ्य ठीक रहेगा तो अच्छा सा जीवन बिता सकता है, पैसा रुपया रहेगा प्रति व्यक्ति आय अच्छा रहा तो क्या करता है, लोगों में घूम सकता है, आराम से एक दूसरे से बातें कर सकता है, बहुत सारी बातें हैं। अगर आय अच्छा रहा तो आगे डेवलप हो सकता है। तो मानो तो ऐस ये अगर चीज़ें अगर व्यक्ति के पास हो जाए तो समझो कि वो विकास कर गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपके एग्जाम में हमको लगता है कि चार पांच बार ये पूछा गया है, प्रति व्यक्ति आय क्या है, प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय में क्या अंतर है, दोनों में अंतर बताना है। यह देखिए प्रति व्यक्ति आय क्या है, राष्ट्रीय आय में कुल देश की जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल आता है उसे प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। अब सुनिए, मान लीजिए कि भारत में इतने लोग हैं और सबका कितना लोग कमाते हैं, ये कैसे काउंट होगा, तो एक ही उपाय है, पूरे देश की कमाई कितना है वो ऊपर लिख दीजिए, और पूरे देश की जनसंख्या से यहाँ भाग कर दीजिए, ठीक है, तो पता चल जाएगा प्रति व्यक्ति, यानी कि पूरे आय में जनसंख्या से भाग देने पर जो आंसर आता है, भागफल आता है, उसे प्रति व्यक्ति आय कहते हैं। अब देखिए प्रति व्यक्ति आय का अर्थ सीधे तौर पर किसी व्यक्ति के आय से लगाया जाता है, ठीक है, ये प्रति व्यक्ति आय का हो गया। अंतर आपको ऐसा ही लिखना है। फिर राष्ट्रीय आय के बारे में, जबकि राष्ट्रीय आय का मतलब किसी देश के एक वर्ष में उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के कुल मूल्य से लगाया जाता है। राष्ट्रीय आय कैसे निकाला जाता है, तो आपके देश में कितना उत्पादन हो रहा है, कितना सेवा द्वारा कितना पैसा कमाई हो रहा है, उससे लगाया जाता है। राष्ट्रीय आय किसी देश की ओर से एक साल में उत्पादित सभी वस्तुएं एवं सेवाओं की कीमत होती है। राष्ट्रीय आय के आंकड़े से यह जाना जाता है कि किसी भी देश का विकास कितनी तेजी से बढ़ रहा है। बाबू हम लोग का भारत बहुत पीछे है, लेकिन अमेरिका जो है बहुत आगे है। देखिए अमेरिका एक विकसित देश है। क्या है बाबू? विकसित देश है, क्योंकि वो विकास कर चुका है, और हम लोग हैं विकासशील। विकासशील का मतलब होता है कि अभी विकास में लगे हुए हैं, कंटिन्यू है, उसे विकासशील कहा जाता है, और जो डेवलप कर गया उसे विकसित कहा जाता है। ठीक है, अब थोड़ा सा यहाँ और बढ़ा लें हम, फिर आपको बता रहे हैं। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, थोड़ा सा एक टॉपिक समझ लीजिएगा ये वाला। एक वस्तु देकर अपने आवश्यकता अनुसार दूसरी वस्तु लेना वस्तु विनिमय कहलाता है। वस्तु विनिमय किसे कहते हैं? तो देखिएगा आप हमारे गांव में हम लोग जब आइसक्रीम वाला आता था तो घर से हम लोग कुछ ना कुछ सामान ले जा करके, जैसे कि गेहूं वगैरह ले जा करके देते थे और उसके बदले हमको वो क्या आइसक्रीम देते। इसका मतलब कि एक वस्तु दे रहे हैं तो दूसरा वस्तु ले रहे हैं, इसी को वस्तु विनिमय कहते हैं। क्या कहते हैं बाबू? इसी को हम लोग वस्तु विनिमय कहते हैं, ये याद रखिएगा। यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, भारत में सहकारिता की शुरुआत किस प्रकार हुई? यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सहकार, सबसे पहले आपको पता करना पड़ेगा सहकारिता क्या होता है। संक्षिप्त वर्णन करें अगर ये क्वेश्चन पूछे, या फिर भारत में सहकारिता के विकास का वर्णन करें अगर ये पूछे, तो इसका आपको एक ही ठो आंसर देना है और वो आंसर देखिए क्या है, ध्यान से समझिएगा। वो आंसर देखिए, भारत में सर्वप्रथम 1904 में सहकारिता लगाया। सहकारिता समिति का गठन 1904 में हुआ, रट लीजिए, ठीक है। सहकारिता समिति विधान पारित हुआ जिसके अनुसार कोई भी 10 व्यक्ति मिल करके सहकारी साख समिति की व्यवस्था करा सकते हैं। समझिएगा, जिस तरह से स्वयं सहायता समूह था उसमें क्या होता था, लगभग 10 से लेकर के 15 जो भी है उसमें व्यक्ति या महिलाएं मिल करके एक ग्रुप बनाती थी और वो एक को कमी होगा तो दूसरा उसमें हेल्प करती थी, यानी एक दूसरे का हेल्प करती थी, उसे स्वयं सहायता समूह। वैसे ही है सहकारिता, इसमें भी कुछ व्यक्तियों का ग्रुप होता है, 10 व्यक्तियों को मिल करके, और इसमें क्या किया जाता है, अपना अपना लोग क्या बना लेते हैं, ग्रुप बना लेते हैं। यहाँ देखिए 1912 में एक और अधिनियम आया, इसके अंदर ऋण के अतिरिक्त अन्य उद्देश्यों के लिए संकेंद्रीय संगठनों की स्थापना की व्यवस्था की गई, ठीक है। अब देखिए ये काहे हुआ, तो जब पूरा विश्व आर्थिक मंदी में डूब गया, भूखमरी आ गया और सरकार के पास पैसा नहीं था, इसीलिए सहकारिता समिति का गठन हुआ कि आप लोग एक काम कीजिए, अगर मेरे पास पैसा नहीं है तो आप ही लोग अपने में ग्रुप बना लीजिए। अगर एक ग्रुप में 10 लोग रह रहे हैं कुछ देर के लिए मान लीजिए, तो जिसके पास पैसा की कमी होगा, ज़रूरत ज़्यादा होगा, दूसरा आदमी कुछ कुछ रुपया जोड़ करके इनको दे देंगे, फिर इनको ज़रूरत होगा तो ये लोग दे देंगे, ऐसे करके एक दूसरे को कोऑपरेट करके फिर आगे बढ़ेंगे। उन्नीस सौ उनतीस के यहाँ पे देखिएगा, उन्नीस सौ ओ सॉरी, यहाँ थोड़ा सा आगे ज़्यादा बढ़ जा रहा है, यहाँ उन्नीस सौ उनतीस के महान यहाँ पे आर्थिक मंदी के कारण इनके विकास में कुछ बाधाएं आ गई, लेकिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1935 से ही उनमें सक्रिय सहयोग देकर के प्रोत्साहन किया और भारत में योजना काल के तिरपन वर्षों की अवधि में सहकारिता की अच्छी प्रगति हुई। लगभग तिरपन साल लग गया इसको अच्छा से प्रोग्रेस होने में। 1904 में शुरू हुआ, इससे तिरपन साल काउंट कीजिए, प्रोग्रेस होने में लग गया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विकास संस्थान किसे कहते हैं? ठीक है, याद रखिए राष्ट्रीय वित्तीय संस्था, सॉरी वित्तीय संस्था, वित्त मतलब होता है कर्ज देने वाला, ठीक है, कर्ज देने, कर्ज, वित्त को कर्ज बोलते हैं, क्या बोलते हैं हम लोग, कर्ज। और वित्तीय संस्था यानी कर्ज देने वाले संस्था।
इसे कितने भागों में बांटा गया है? तो कर्ज तो बहुत लोग देते हैं, बैंक से भी हम लोग लोन ले सकते हैं, लोन ही, ठीक है, या फिर गांव में सेठ वगैरह होते हैं उन लोगों से भी लोन ले सकते हैं। तो ये दो प्रकार का होता है। कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। तो आते हैं यहाँ थोड़ा सा देखते हैं हम लोग। देखिए, जो राष्ट्रीय स्तर पर वित्त और साख प्रबंध कराए, प्रबंध अथवा ऋण, ऋण माने होता है कर्ज, लेन देन का कार्य करती है राष्ट्रीय वित्तीय संस्था कहते हैं। यानी कि जो राष्ट्रीय स्तर पर हमको कर्ज देने का काम करती है उसे राष्ट्रीय राष्ट्रीय वित्तीय संस्था कहते हैं। इसे दो भागों में बांटा गया है, मुद्रा बाजार का विनिमय और पूंजी बाजार का विनिमय संस्था है, ठीक है। मुद्रा बाजार की विनिमय संस्था साख और अल्पकालीन। आप बताइए, बाजार के लोग, गांव के लोग कितने दिन के लिए ब्याज देंगे? कम समय के लिए देंगे, लेकिन बैंक वगैरह ना लंबा समय के लिए देता है ताकि आप अपना काम अच्छा से कर सके। तो ये मुद्रा बाजार अल्पकालीन ऋण देता है, यानी लोन देता है, जबकि यहाँ पूंजी बाजार संस्था उपयोगी एवं उपयोग सॉरी उद्योग तथा व्यापार के दीर्घकालीन साख की आवश्यकता को पूरा करती है। यानी लंबा समय के लिए उद्योगों के लिए, व्यापारों के लिए भी कौन कर्ज देती है? वित्तीय संस्था यानी पूंजी बाजार देती है, ये आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन मस्ट वीवीआई क्वेश्चन है। वह यहाँ देखिए, व्यावसायिक बैंकों के मुख्य कार्य क्या हैं? व्यावसायिक बैंक यानी ऐसा बैंक जो व्यापार के लिए पैसा देता है, उनका काम क्या क्या है? तो क्या काम होगा? व्यापार कर्ज देना। देखो तो हम क्या करते हैं, हम लोग जितना भी बैंक होता है तो पहले पैसा जमा करते हैं, फिर जरूरत पड़ता है तो निकालते हैं, फिर लोन पास कराते हैं, यही ना सब होता है। देखिए, सामान्य बैंकों का कार्य करने वाले बैंकों को व्यावसायिक अथवा यहाँ पे व्यापारिक अथवा व्यावसायिक बैंक कहते हैं। इनका कार्य है जैसे कि क्या करना कार्य है, कार्य है जमा को स्वीकार करना, यहाँ पे स्वीकार करना, ऋण देना, साख यानी निर्माण में सहायक, यानी साख कर्ज लोन वगैरह देने में भी ये क्या करेगा, ऋण मतलब होता है लोन देने में सहायता करेगा। इस सब के बारे में आपको लिखना है कि कैसे जमा करती है, कैसे पैसा को एक्सेप्ट करती है, कैसे लोन देती है, इस सब के बारे में एक एक करके लिखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद कर लीजिए या फर्स्ट समझ लीजिए। मुद्रा के आर्थिक महत्व, मुद्रा माने जो पैसा है उसका कोई महत्व है जी आजकल? क्या बात कर रहे हैं, आजकल तो पैसा ही सब कुछ है, ठीक है। मुद्रा के आर्थिक महत्व तथा मुद्रा के विकास पर प्रकाश डालें। आप बताइए, अगर पैसा नहीं रहता तो कितना प्रॉब्लम होता ना लेन देन करने में। खाली वस्तु को लेन देन करते, मान लीजिए जाके कहते हमारे यहाँ दाल की ज़रूरत पड़ेगी, हमारे यहाँ चावल है, तो जाके कहेंगे थोड़ा सा हम आपके घर चावल दे दे रहे हैं, थोड़ा सा हमको दाल दे दीजिए, तो इस तरह से इनको भी चावल मिल गया, दाल बना के खा लेंगे। तो इस तरह से वस्तु विनिमय होता था। लेकिन मान लीजिए कि इनको चावल चाहिए दाल वाले को, इनके पास चावल ना हो करके ये दूसरा कुछ है, मान लीजिए कि सब्जी ही है, तो अब इनको सब्जी, ये सब्जी लेना ही नहीं चाहते हैं, तो लेन देन में परेशानी हो जाता है। तो याद रखिएगा, पैसा के आ जाने से पैसा दीजिए, कोई भी सामान लीजिए।
आधुनिक आर्थिक व्यवस्था में मुद्रा का काफ़ी महत्व है। आधुनिक ज़माना में पैसा का काफ़ी महत्व होता है। यदि मुद्रा को वर्तमान समाज से हटा, यहाँ पे देखिए थोड़ा सा जूम आउट करें, हटा दिया जाए, यहाँ देखिए हटा दिया जाए तो हमारी सारी आर्थिक व्यवस्था अस्त व्यस्त हो जाएगी। यदि मुद्रा न होती तो विश्व के विभिन्न देशों में इतनी बड़ी आर्थिक प्रगति कभी भी संभव नहीं होती। यदि मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था की हृदय नहीं है, अगर कहा जाए मुद्रा सॉरी अगर मुद्रा हमारी अर्थव्यवस्था की हृदय नहीं तो रक्त स्रोत तो अवश्य है। ठीक है, हृदय का मतलब ये खत, पैसा नहीं रहेगा तो हम मर नहीं जाएंगे, लेकिन सही से जी भी नहीं पाएंगे, ये दिमाग में रख लीजिएगा। आधुनिक जीवन में मुद्रा ही जीवन का आधार है, इसकी हर क्षेत्र में जरूरत है, जैसे कि उद्योग के क्षेत्रों में मुद्रा का महत्व, इसके बारे में आपको लिखना है। विनिमय के क्षेत्र में यानी लेन देन में भी मुद्रा का महत्व, ठीक है, इसका विकास शुरू से ही होते आ रहा है, जैसे कि वस्तु विनिमय पहले था, वह मुद्रा विनिमय, उसके बाद से धातु काम किया, यानी पहले सोना का सिक्का बना, सिक्का, कागज, मुद्रा, साख, ये सब धीरे धीरे बनता गया। ठीक है, अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वैश्वीकरण। इसको भूमंडलीकरण भी कहते हैं, हिस्ट्री में है, सिविक्स में, हर जगह मिलेगा। वैश्वीकरण क्या है, या फिर क्वेश्चन पूछे कि भारत पर इसके क्या प्रभाव को, इसके भारत सॉरी बिहार पर इसके प्रभावों को बतावें, या भारत में पड़े प्रभावों को बताएं, अगर कुछ भी पूछे तो इसका आंसर यही होगा। वैश्वीकरण एक सतत चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें दुनिया के सभी देश और राज्य एक दूसरे से आर्थिक एवं राजनीतिक तथा सांस्कृतिक रूप से जुड़े हुए हैं। वैश्वीकरण क्या है, यानी कि कहीं वैश्वीकरण में ये छूट मिला कि आप कहीं भी जा कर के व्यापार कर सकते हैं, आप चाहें तो एक देश में कई लोग आ करके व्यापार कर सकते हैं, इसी को कहते हैं वैश्वीकरण या भूमंडलीकरण। यानी एक ही छत के नीचे अगर सभी लोग व्यापार करते हैं तो इसे क्या कहते हैं, वैश्वीकरण। तो बताइए कि इसमें बिहार पर क्या प्रभाव पड़ा और भारत पर क्या प्रभाव पड़ा। तो देखिए, हर जगह की चीज़ें हर जगह उपलब्ध होने लगी, विदेश की चीज़ें बिहार में मिलता है कि नहीं, इसकी अच्छा बताइए किसका असर है, वैश्वीकरण का वहाँ से आ रहा है तभी तो, वैश्वीकरण नहीं रहता तो वहाँ से नहीं आता। तो देखिए वैश्वीकरण वाला बता दिए यहाँ पे, इस प्रक्रिया में सभी संभव स्तरों पर वैश्विक संचार बढ़ता है तथा विश्व में एकरूपता और क्षेत्रीयता दोनों की प्रवृत्ति बढ़ती है। वैश्वीकरण के फलस्वरूप बिहार ही नहीं पूरे भारत में मध्य वर्ग मध्यम वर्ग का उदय हुआ और एक जगह का सामान न हर जगह मिलने लगा। एक जगह का सामान, ये न हटा दीजिए, एक जगह का सामान हर जगह मिलने लगा और हर जगह लोग जा करके और क्या करने लगे, नौकरी करने लगे। इसीलिए यहाँ मध्यम वर्गों में काफ़ी परिवर्तन आया। चलिए मस्ट वीवीआई क्वेश्चन आज के लिए ये देखते हैं। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986। उपभोक्ता का मतलब होता है ग्राहक। हम लोग जाते हैं ना दुकान पे, तो हम लोग जो जाते हैं खरीदने के लिए तो हम लोग ग्राहक हैं और हम लोगों को भी लूटा जाता है। जो लोग खरीदने जाते हैं, दुकानदार क्या करेगा, दो नंबर का डुप्लीकेट माल दे देगा, या फिर उसमें क्या करेगा, माप तौल में कमी कर देगा, ये सब करेगा। तो हम लोग की सुरक्षा के लिए, ताकि ग्राहक को नुकसान नहीं हो, अठारह सौ छियासी में एक अधिनियम बना, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम, ठीक है। इसकी मुख्य विशेषता क्या है, अगर ये क्वेश्चन पूछे, या फिर उपभोक्ता के कर्तव्य क्या क्या हैं अथवा उपभोक्ता के कर्तव्यों के बारे में लिखें, अगर इतना क्वेश्चन पूछे तो आप एक ही तो आंसर दीजिएगा। देखिए क्या क्या है, सूचना, यहाँ पे सुरक्षा, सूचना, चयन, प्रतिनिधित्व, शिकायत निवारण एवं उपभोक्ता शिक्षा से संबंधित अधिकारों को उच्च स्थान प्राप्त करता है। जैसे सूचना का अधिकार दिया गया कि आप जाके कंप्लेन कर सकते हैं, सूचना का अधिकार। चुनाव एवं पसंद का अधिकार, अगर आपको सामान पसंद है तो ही आप खरीदिए भाई, यही अधिकार का नियम है। देखिए यहाँ पे चौथा देखिए, शिकायत निवारण या क्षतिपूर्ति का अधिकार, आप शिकायत कर सकते हैं, उसका निवारण भी किया जाएगा और क्षतिपूर्ति हो तो भी आप जा करके कंप्लेन कर सकते हैं। उपभोक्ता जब कोई वस्तु खरीदता है तो यह अवश्य हो, यह आवश्यक हो जाता है कि वो वस्तु की रसीद लें, रसीद से पता चले कि हाँ भाई इसी दुकान का है, एवं वस्तु की यहाँ पे गुणवत्ता, ब्रांड, मात्रा, शुद्धता, मानक, मापतौल, नापतौल लिखा है, निर्माण की तिथि यानी जब कब का बना है, एक्सपायरी डेट भी बोलते हैं उसको, ठीक है। यहाँ पे उपभोक्ता का अंतिम तिथि यानी कि एक्सपायरी डेट होता है, ठीक है, गारंटी, वारंटी पेपर, ये सब कुछ उनको देखना चाहिए। किसको? ग्राहक को। अच्छे ग्राहक उसी को कहते हैं। और एक इसका फेमस नारा है, जागो ग्राहक जागो, याद रखिएगा। चलिए यहाँ मस्ट वीवीआई क्वेश्चन ये भी देखते हैं। बिहार के पिछड़ेपन का, आर्थिक पिछड़ेपन का क्या कारण है, वो सबको ही जानता है बाबू कि यहाँ किसी प्रकार का फैक्ट्री नहीं है। तो जब फैक्ट्री नहीं है तो मजदूर भूखे मरेंगे, पिछड़ेपन का कारण है। एक तो यहाँ के बिहारी में, हम लोग बिहारी में एक कमी होता है, एक तो हम लोगों के पास कोई फैक्ट्री नहीं है, दूसरा कि हम लोगों के पास जनसंख्या ज़्यादा है। भाई ये लड़का सब खाएगा कहाँ से? एक आदमी है मान लीजिए, एक तो गधा करेगा का सब कि कम उम्र में शादी कर लेगा, ये क्या करेगा, अब जिस समय कमाने का उम्र होता है उस समय वो घर पे वाइफ के साथ समय बिता रहा होता है। उस वक्त होता क्या है कि उसकी आर्थिक स्थिति पूर्ण रूप से खराब हो जाती है। क्या हो जाती है, यानी पैसा रुपया नहीं कमा पाता है और बाद में बहुत परेशानी आती है और जनसंख्या बढ़ जाता है। यानी कि या कहा जाता है कि यहाँ पे Economics प्लानिंग नहीं होता है, अधिकतर फैमिली प्लानिंग होता है, जिसकी वजह से बिहार पिछड़ते जा रहा है। यहाँ समझिएगा, बिहार के पिछड़ेपन का सबसे पहला कारण है तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या। बिहार में तीव्र गति से जनसंख्या में वृद्धि हो रही है। 2011 के जनगणना के अनुसार यहाँ जन देखिए जनसंख्या कितना, इकाई दाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़, दस करोड़ अड़तीस लाख चार हजार छः सौ सैंतीस, दो हज़ार ग्यारह के हिसाब से 10 करोड़ उसी समय था। तो आज बाबू 2023 चल रहा है, देख सकते हैं कि कितना जनसंख्या बढ़ गया होगा, ठीक है। तो ये बढ़ती हुई जनसंख्या सिर्फ बढ़ा है लेकिन रोजगार नहीं आया, तो इसके वजह से भी हम लोग पिछड़ते जा रहे हैं, ठीक है। यहाँ देखिए बाढ़ एवं सूखा की स्थिति, बिहार को बाढ़ एवं सूखा में प्रति वर्ष काफ़ी क्षति उठानी पड़ती है, हर साल कुछ ना कुछ नुकसान होता है, तो इसको सुधार करना जरूरी है। प्रत्येक वर्ष देखिए सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, या मधुबनी, सहरसा आदि जिलों में बाढ़ और सुखाड़ की स्थिति देखने को मिलती है, जिससे कि बिहार बहुत पिछड़ जाता है, नुकसान ज़्यादा होता है। अगला क्वेश्चन है आधारित संरचना का अभाव। अब आधारित संरचना क्या होता है? आधारित संरचना देखिए, किसी भी देश या राज्य के लिए आधारित संरचना होना जरूरी है। आधारित संरचना का मतलब होता है आपका देश किस हिसाब से चल रहा है, आपका बिहार में कोई आगे बढ़ने का रास्ता है। जैसे कि मान लो अगर फैक्ट्री होता तो लोग काम करते तो कहते कि हाँ भाई बिहार को आगे बढ़ाने का आधारित संरचना आधार एक फैक्ट्री है, लेकिन यहाँ आधारित संरचना कुछ है ही नहीं खास, ठीक है। लेकिन बिहार में इस मामले में काफ़ी पीछे है और राज्य में सड़क, बिजली, सिंचाई का अभाव है, साथ ही शिक्षा एवं स्वास्थ्य की सुविधा की भी क्या है, कमी है। अगला है कुशल प्रशासन का अभाव। यहाँ पे देखोगे तो पुलिस व्यवस्था भी बहुत ही घटिया है, ठीक है। वो जो थाना है ना सिर्फ नाम के लिए है। यहाँ पे क्या करता है, जिसके पास पैसा है उसी का बात सुनता है। ये रियलिटी है, किसी को बुरा लगे, लेकिन सब जगह नहीं, अधिकतर जगह। अभी भी कुछ लोग ईमानदार है तभी तो दुनिया चल रहा है यार, दुनिया बरकरार है। यहाँ देखिए बिहार में प्रशासन व्यवस्था की स्थिति भी काफ़ी खराब है, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है बारह नंबर, जो कि हमको लगता है पाँच या छः बार पूछा गया है दो नंबर में, ठीक है। आर्थिक नियोजन क्या है? तो मान लीजिए कि जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो अंग्रेज सब लूट के लेकर के चले गए थे। जब सब लूट के लेकर के चले गए तो कुछ ही चीज़ बचा और इस जो भी बचा उसको सोच समझ करके हमको इस्तेमाल करना था, यानी प्लानिंग कर लेना था कि भाई मान लो कि आपके पास पचास रुपया बच गया है और आपको कहीं दूर से आना है तो आप सोच समझ के इस्तेमाल कीजिएगा कि नहीं। तो सोच समझ के जो भी संसाधन है उसका अगर उपयोग कर रहे हैं तो उसी को आर्थिक नियोजन कहते हैं। क्या बोलते हैं? आर्थिक नियोजन कहते हैं। यानी देश के संसाधनों का विभिन्न विकासात्मक क्रियाओं में प्रयोग करना, प्रयोग करना योजना इसका क्या है? योजना इसका उद्देश्य राष्ट्रीय विकास दर को बढ़ाने, कृषि में वृद्धि करने है। अगर कोई भी आपके देश में संसाधन है उसका सोच समझ के इस्तेमाल कर रहे हैं देश के विकास में, तो उसी को बोलते हैं आर्थिक नियोजन। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये समझ में आया होगा। तो यही आपका बारह क्वेश्चन है Economics में, जो आप अच्छा से तैयारी कर लीजिएगा बाबू, आपका रिजल्ट बहुत शानदार आएगा, ये मेरी गारंटी है, ये हम लिख के देते हैं। मैथमेटिक्स का मस्ट भी, भी यही क्वेश्चन जा करके आप देख लीजिए, पूरा एक से लेकर के और पंद्रह तक एक ही वीडियो में मैथ कंप्लीट कर दिए हैं।
तो लगा हो वीडियो शानदार तो लाइक को दबाओ एक बार और शेयर भी कर दो मेरे यार।